Good morning all of you. How are you today? Fine. Okay, today we are going to learn subject math. Okay, class six, uh, class four. Class four की मैथ की बुक है। हमने exercise-6.6 का फर्स्ट क्वेश्चन जो है कंप्लीट कर लिया था, है ना। अब हम देखते हैं सेकंड क्वेश्चन। सेकंड क्वेश्चन आपका दिया है solve the following word problem. Okay, word problem है जिसको आपको समझना है और सॉल्व करना है कि ये कैसे सॉल्व होगा। ठीक है, देखिए इसमें आपका ए दिया है Ravi drunk eight by eleven of a glass of lassi and Raju drunk nine by eleven of a glass of lassi. Ravi जो है कितना ग्लास लस्सी ड्रंक कर रहा है, पी रहा है eight by eleven and Raju nine by eleven. Okay, who drunk more and how much more did he drink. कौन ज़्यादा ड्रंक कर रहा है, कौन ज़्यादा पी रहा है और कितना ज़्यादा पी रहा है, आपको इसको सॉल्व करना है। ओके, चलिए इसका मैं आपको सॉल्यूशन बताती हूँ। फर्स्ट ऑफ ऑल आप लिखेंगे lassi drunk by Ravi. Okay, Ravi कितना लस्सी ड्रंक कर रहा है, eight by eleven of a glass, and lassi drunk by Raju nine by eleven of a glass. Okay, इसमें ज़्यादा ड्रंक कौन कर रहा है, देखिए आपका डेनोमिनेटर जो है सेम है तो न्यूमिनेटर जो है बड़ा होगा वही बड़ा होगा, है ना। तो ये नाइन बाई इलेवन है और ये एट बाई इलेवन है, तो इसमें बड़ा कौन सा हुआ, नाइन बाई इलेवन। ओके, उसके बाद आपको क्या करना है, देयर फॉर देयर डिफरेंसेस, इसका डिफरेंस बताना है नाइन और एट में। ठीक है, तो आपने यहाँ पे डिफरेंसेस बताए nine by eleven minus eight by eleven is equal to क्या हो गया, वन बाई इलेवन। ओके, तो ज़्यादा किसने ड्रंक किया है, ज़्यादा ड्रंक जो है राजू ने किया है, है ना, नाइन बाई इलेवन है उसका क्योंकि, और कितना ज़्यादा ड्रंक किया है, one by eleven glass. Okay, तो hence Raju drunk one by eleven glass of lassi more than Ravi. Ravi से उसने वन बाई इलेवन ग्लास जो है लस्सी ज़्यादा ड्रंक किया है। ओके, चलिए आपका इसी में सेकंड क्वेश्चन है B, Sundar drunk five by six of a glass of milk in the morning and three by six of a glass of milk in the evening. How much more did he drunk in the morning? Okay, Sundar जो है कितना ग्लास मिल्क ड्रंक कर रहा है, फाइव बाई सिक्स, कब, मॉर्निंग में, एंड इवनिंग में क्या कर रहा है, three by six glass milk. Okay, how much more did he drink in the morning, कितना ज़्यादा जो दूध है वो मॉर्निंग में वो पी रहा है। ठीक है, तो चलिए इसका भी मैं आपको आंसर, सॉरी सॉल्यूशन बताती हूँ।
Sundar drunk milk in the morning. Sundar कितना ड्रंक कर रहा है मिल्क जो है कितना पी रहा है मॉर्निंग में, फाइव बाई सिक्स ग्लास, और इवनिंग में कितना पी रहा है वो three by six glass. Okay, उनका डिफरेंसेस अगर हम निकालते हैं तो क्या हो गया, five by six minus three by six, five minus three करेंगे तो टू आएगा और सिक्स जो है हमने लिख लिया। ओके, तो टू बाई सिक्स जो है ये ग्लास जो है आपका डिफरेंसेस में निकल गया। Okay, so Sundar drunk two by six of a glass milk morning, sorry more in the morning. Okay, कितना ज़्यादा ग्लास वो मॉर्निंग में पी रहा है तो टू बाई सिक्स ग्लास जो मिल्क है वो मॉर्निंग में ज़्यादा पी रहा है। ओके, इसी तरीके से आपका जो थर्ड क्वेश्चन है, ओके, उसका भी ऐसा ही बनेगा। देखिए ये सॉल्यूशन है आपका। पहले फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आपको उसका क्वेश्चन समझा दूं। The fruit salad recipe needs one by five K G apples and three by five K G grapes. Which fruit is required in greater amount and by how much? Okay, one by five K G जो है एप्पल लगना है सलाद की रेसिपी, फ्रूट सलाद की रेसिपी है उसमें, और three by five K G grapes लगना है। Okay, which fruit is required in greater amount, कौन सा फ्रूट जो है ज़्यादा लगना है, and how much and by how much, और कितना ज़्यादा लगना है, कितना ज़्यादा लग रहा है। ठीक है, इसका सोल्यूशन मैं आपको देती हूँ। रिक्वायर्ड अमाउंट ऑफ एप्पल, कितना हमको चाहिए एप्पल, वन बाई फाइव के जी दिया है। ठीक है, एंड ग्रेप्स कितना दिया है, थ्री बाई फाइव के जी दिया है। हम उसका डिफरेंसेस निकाल लिए, three by five minus one by five is equal three minus one by five, three में से वन माइनस करेंगे तो क्या बच गया, two by five. Okay, so grapes are required in greater amount by two by five kilo K G. Okay, तो उस सैलेड के लिए हमको कौन सा जो फ्रूट है वो हमको कौन सा, किसका अमाउंट ज़्यादा लग रहा है, कितना लग रहा है, टू बाई फाइव के जी। ओके, इसमें आपका क्वेश्चन नंबर डी है, Kamlesh bought two by eight metre of green ribbon and five by eight metre of blue ribbon for tying gifts. How much more blue ribbon did he buy than the green ribbon? Okay, Kamlesh ने क्या खरीदा, two by eight metre green ribbon खरीदा और फाइव बाई एट मीटर जो है ब्लू रिबन खरीदा है गिफ्ट पैक करने के लिए। Okay, how much more blue, how much more blue ribbon did he buy than the green ribbon? Okay, चलिए देखते हैं।
सेम आपको करना है, ठीक है, डिफरेंसेस निकालने हैं आपको। Length of green ribbon two by eight metre दिया है एंड ब्लू रिबन का लेंथ आपको दिया है five by eight metre. Okay, तो जो ज़्यादा है उसमें से हमको कम को माइनस कर देना है, डिफरेंसेस निकल जाएगा। तो five by eight minus two by eight is equal five minus two by eight is equal to five में से टू हमने माइनस किया तो बचा three and eight. Okay, so Kamlesh bought three by eight metre more blue ribbon that the green ribbon. Okay, ये आपका चैप्टर सिक्स का exercise six point six जो है कंप्लीट हुआ। ओके, इसको आपको घर में सॉल्यूशन करके लिख लेना है, सॉल्व कर लेना है, ठीक है। आप वीडियो देख के उसको समझिए, उसके बाद अपने घर पे उसको कॉपी में आप उसको फिल कर लीजिए। ओके, इसके बाद देखते हैं लेट्स रिवाइज। ओके, पेज आप अपना बदलिए, लेट्स रिवाइज। ये है आपका जो आपने पढ़ा है पहले चैप्टर सिक्स में जो भी पढ़ा है उसके अकॉर्डिंग ये दिया गया है। फर्स्ट क्वेश्चन आपका दिया है write the next five equivalent fraction of for three by five. तो आपको पता है आप क्या करते हो इसमें, चलिए मैं आपको लिखने का एक तरीका बता देती हूँ कि आप अपनी कॉपी में उसको लिखेंगे कैसे। ओके, ये इस तरीके से आप लिखेंगे। थ्री बाई फाइव का आपको फाइव इक्विवेलेंट फ्रैक्शन निकालना है। ओके, तो आपको पता है आप सेम डिजिट में न्यूमरेटर डेनोमिनेटर में जो है मल्टीप्लाई करते हैं तो आपका इक्विवेलेंट फ्रैक्शन जो है निकलते जाता है। ओके, तो थ्री फाइव बाई फाइव में इंटू टू बाई टू करेंगे, फिर थ्री बाई थ्री करेंगे, फोर बाई फोर करेंगे, फाइव बाई फाइव करेंगे एंड सिक्स बाई सिक्स करेंगे। ओके, तो ये आपका कितना इक्विवेलेंट फ्रैक्शन निकल रहा है, five, one two three four and five. आपको इसको सॉल्व करके लिखना है, आपको only six by ten, nine by fifteen, twelve by twenty ये सब नहीं लिखना है। आप इस तरीके से उसको पूरा सॉल्व करेंगे। ओके, ताकि आपको सॉल्यूशन आए, ठीक है। तो लेट्स रिवाइज भी आप अपनी कॉपी में करेंगे, जो आपकी कॉपी में लिखने का है। क्वेश्चन फर्स्ट है उसको आपको इस तरीके से उसको सॉल्व कर लेना है। ओके, देखिए हमने इसको सॉल्व किया है तो थ्री टू जा सिक्स, फाइव टू जा टेन, थ्री थ्री जा नाइन एंड फाइव थ्री जा फिफ्टीन, फोर थ्री जा ट्वेल्व एंड फाइव फोर जा ट्वेंटी, थ्री फाइव जा फिफ्टीन एंड फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, थ्री सिक्स जा एटीन एंड फाइव सिक्स जा थर्टी। ओके, ये आपके फाइव इक्विवेलेंट फ्रैक्शन निकल गए हैं। So six by ten, nine by fifteen, twelve by twenty, fifteen by twenty five and eighteen by thirteen is the three by five equivalent fraction. Okay, question number second देखिए। क्वेश्चन नंबर सेकेंड दिया है आपको write the missing numerator or denominator. Okay, आपको जो न्यूमरेटर और डेनोमिनेटर मिसिंग है उसको आपको फिल करना है। तो मैंने आपको क्या बताया था इसमें, इजी सा आपको बताया था कि आप क्या करोगे, अल्टरनेट जो है इक्विवेलेंट फ्रैक्शन निकालने के लिए जो मल्टीप्लाई करते हैं वो आप करोगे, ठीक है। तो यहाँ पे ये जगह ब्लैंक है, ओके, इसको आपको फिल करना है। तो आप ट्वेल्व इंटू फाइव करेंगे तो आपको कितना आंसर मिल रहा है, सिक्सटी।
ओके, ट्वेल्व फाइव जा होता है सिक्सटी। तो टू में आप किसकी मल्टीप्लाई करेंगे, किसका मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको थर्टी मिलेगा। तो आप क्या करोगे, टू को सिक्सटी से, सिक्सटी को टू से डिवाइड कर दोगे। ओके, तो टू थ्री जा हो जाएगा सिक्स एंड ज़ीरो और टू ज़ीरो ज़ीरो। ओके, कितना आया आपका आंसर जो है थर्टी। ओके, ये आपका आंसर है। सेम आपको इसमें भी करना है, five sorry fifty six into six करना है। ओके, और जो आंसर आएगा, ठीक है, उसको आपको फोर्टी टू में आप किसको मल्टीप्लाई करोगे तो आपको वो आंसर मिलेगा, इसको आपको जानना है। तो ये आपका होमवर्क है कि इसको आप अपने से सॉल्व करोगे। ओके, और इसको फिल करोगे। इसको आप कॉपी में फिल, कॉपी में आप मत करिएगा राइट, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टू आप कॉपी में राइट नहीं करिएगा। क्वेश्चन नंबर थ्री है, इसको भी आप कॉपी में राइट नहीं करिएगा। सर्कल द प्रॉपर फ्रैक्शन. बच्चे अभी आप लोगों ने, बच्चा आप लोगों ने अभी एग्जाम दिलाया है ना, मैंने आपको प्रॉपर फ्रैक्शन इम्प्रॉपर फ्रैक्शन जो है पूछा, क्वेश्चन किया ओरल टेस्ट में, तो आप लोगों ने मुझे सफिशियंट आंसर नहीं दिया है। ओके, दो चार बच्चे हैं जिन्होंने सफिशियंट आंसर दिया है और बाकी लोगों ने सफिशियंट आंसर नहीं दिया है। ओके, तो मैं एक बार आपको फिर से रिपीट कर देती हूँ। Proper fraction, what is proper fraction? Okay, proper fraction क्या है, किसको बोलते हैं प्रॉपर फ्रैक्शन? तो जिसका न्यूमिनेटर स्मॉल होता है और डेनोमिनेटर बड़ा होता है, बिग होता है। ओके, ये लास्ट टाइम है, आप जान लो, जिसका न्यूमिनेटर स्मॉल होता है और डेनोमिनेटर जो है बिग होता है, वो क्या होता है आपका प्रॉपर फ्रैक्शन होता है। ठीक है, सीधी सी बात है, ऊपर जो है आपका छोटा होना चाहिए, नीचे जो है आपका बड़ा होना चाहिए, is that proper fraction. Okay, इसमें देखिए twelve by seventeen proper fraction है, four by nineteen circle, four by nine को सर्कल करना है एंड वन बाई एट को आपको सर्कल करना है। Fifteen by three and ten by nine को आपको सर्कल क्यों नहीं करना है, क्योंकि इसका जो ऊपर है वो बिग है और नीचे जो है वो स्मॉल है। मीन्स दैट मीन्स जो न्यूमरेटर है वो बिग है और डेनोमिनेटर है वो स्मॉल है। ओके, तो आपको इसको सर्कल नहीं करना है। यहाँ पे देखिए क्वेश्चन नंबर फोर है, circle the unit fraction. Okay, unit fraction के बारे में भी हमने बताया था कि जिसके न्यूमरेटर में वन होता है, है ना, वो क्या होता है, यूनिट फ्रैक्शन होता है। तो देखिए one by seven, one by ten and one by fifteen को आपको सर्कल कर लेना है। Four by five, nine by ten, five by nine and three by seven को आपको सर्कल नहीं करना है। ओके।
चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए। क्वेश्चन नंबर फाइव है आपका change the mixed numbers into improper fraction. Okay, आपको मिक्स नंबर दिया गया है, इसको इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में आपको सॉल्व करना है। तो आप क्या करते हो इसके लिए, सेवन इंटू नाइन करते हैं, है ना, और जो आंसर मिलता है उसको आप न्यूमरेटर से प्लस कर देते हैं। ओके, तो चलिए इसका मैं आपको आंसर जो है कैसे करना है उसको दिखाती हूँ, क्योंकि आप लोगों ने एग्ज़ाम में जो है आ, पूरा पूरा सॉल्व नहीं किया है, आपने ओनली आंसर लिख दिया है, तो आपको उस तरीके से आंसर नहीं लिखना है, आपको इस तरीके से पूरा सॉल्व करना है। ओके, ए है आपका इसमें seven four by nine. Okay, आपने seven into nine plus four by nine, बहुत सारे बच्चे ये समझ गए हैं कि हमको इसको मल्टीप्लाई करना है और इसको उसमें प्लस करना है। ओके, बट आप जो है डिनोमिनेटर को छोड़ दिए रहे हैं, है ना। बहुत सारे बच्चों की कॉपी में मैंने देखा कि उन्होंने डिनोमिनेटर को छोड़ दिया है, ओनली सिक्स सिक्सटी सेवन जो आंसर आया है ये सब बस लिख दिया है। तो आपको उस तरीके से इसको सॉल्व नहीं करना है। Okay, seven into nine plus four by nine is equal seven nine जो होता है आपका sixty three plus four by nine is equal sixty three में आप फोर को प्लस करते हैं तो आपको आंसर मिलता है सिक्सटी सेवन। तो बहुत सारे बच्चों ने सिर्फ ऐसा ही लिखा है, तो आपको ये नहीं करना है, इसमें बाई नाइन जो है आपको लगाना है। जो आपको डिनोमिनेटर इसमें दिया गया है वो डिनोमिनेटर आपका नीचे लग जाएगा। ओके, सेकेंड भी आपका दिया है सिक्स वन बाई एट, तो आपने सिक्स एट जा कितना होता है forty eight and plus one किया तो forty nine, forty nine by eight जो है आपका आंसर हो गया। ओके, तो आपको कॉपी में इसको सॉल्व करना है और इसी तरीके से सॉल्व करना है। ओके, जब भी आप कॉपी मेरे को फिल करके भेजें, आप पूरा इसमें सॉल्व करके भेजिए व्हाट्सएप ग्रुप में। ओके, इसी तरीके से इसमें का और भी है जो आपको बनाना है। क्वेश्चन नंबर सिक्स आपका दिया है, write in ascending and descending order. Okay, आपको ये जो क्वेश्चन दिया गया है उसको असेंडिंग और डिसेंडिंग ऑर्डर में लिखना है। तो चलिए मैं आपको इसका सोल्यूशन देती हूँ। फर्स्ट क्वेश्चन है आपका सिक्स का ए है, two by five, three by twenty five, six by thirty five and one by five. अब तक आपने कौन सा असेंडिंग डिसेंडिंग किया है? जब डिनोमिनेटर सेम होता है और न्यूमरेटर स्मॉल या बिग होता है उसको आप लोगों ने असेंडिंग या डिसेंडिंग ऑर्डर में लिखा है, है ना। अब इसमें देखिए आपका पूरा का पूरा डिनोमिनेटर जो है सेम नहीं है, नहीं है। इसमें फाइव है, इसमें ट्वेंटी फाइव है, इसमें थर्टी फाइव है, इसमें एंड फाइव है, है ना। तो आप क्या करोगे, एलसीएम निकालोगे, किसका, five, twenty five, thirty five and five का। कैसे निकालोगे, इस तरीके से।
आप five twenty five thirty five और फाइव को लिखोगे। आप इसको देखिए कि आप जो है फाइव से इसको डिवाइड करते जाओगे, फाइव वन जा फाइव, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, फाइव सेवन जा थर्टी फाइव, फाइव वन जा फाइव, फिर फाइव से जाएगा फाइव वन जा फाइव, सेवन को जैस का तस हम लोग लिख देंगे, ओके, जैसे का वैसा। फिर उसके बाद हम लोग सेवन से मल्टीप्लाई करेंगे तो सब आपका हो गया फिनिश, ओके, वन वन आ गया। अब एलसीएम आपको क्या मिला इसमें, five into five into seven. आप इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका इसका आंसर आ रहा है one seventy five, okay, five five जो twenty five and twenty five into seven is equal to one seventy five. अब आपको क्या करना है, वन सेवेंटी फाइव आप बनाना है पूरे के पूरे डिनोमिनेटर को, ठीक है। तो आप फाइव में किस चीज़ का मल्टीप्लाई करेंगे तो वन सेवेंटी फाइव मिलेगा, ट्वेंटी फाइव में आप किस चीज़ का मल्टीप्लाई करेंगे तो वन सेवेंटी फाइव मिलेगा, थर्टी फाइव में आप किस चीज़ का मल्टीप्लाई करेंगे तो वन सेवेंटी फाइव मिलेगा, एंड फाइव में आप किस चीज़ का मल्टीप्लाई करेंगे तो सेवेंटी फाइव मिलेगा, ओके। जिस डिजिट से आप मल्टीप्लाई करोगे डिनोमिनेटर को, सेम उसी डिजिट से आप मल्टीप्लाई करोगे न्यूमरेटर को भी, ओके। चलिए यहाँ पे मैंने इसको सॉल्व किया है। जब हम फाइव को थर्टी फाइव से मल्टीप्लाई करते हैं तो हमको मिलता है one seventy five, okay. Same digit का हम ऊपर में भी मल्टीप्लाई कर देंगे तो आपका आंसर हो गया two into thirty five is equal to seventy and five into thirty five is equal to one seventy five, okay. Same आपको इसी तरीके से कर लेना है। ट्वेंटी फाइव का मल्टीप्लाई आप किससे करेंगे तो वन सेवेंटी फाइव होगा, तो आपने ट्वेंटी फाइव को सेवन से मल्टीप्लाई किया तो आपको सेवन वन सेवेंटी फाइव मिला। सेम आप न्यूमरेटर में भी करोगे multiply, six by thirty five है उसमें भी आप सेम वही करोगे, थर्टी फाइव में किसका मल्टीप्लाई करोगे तो आपको वन सेवेंटी फाइव मिलेगा, ओके। तो आप जो है थर्टी फाइव में फाइव का मल्टीप्लाई अगर करते हैं तो वन सेवेंटी फाइव मिलता है, ओके। सेम आप न्यूमरेटर में भी करोगे, आपको सिक्स में आपने फाइव को मल्टीप्लाई किया तो आपको मिला थर्टी, थर्टी फाइव को भी आप सेम आप करोगे कि आपको कितना मिलेगा, वन सेवेंटी फाइव कैसे मिलेगा, तो आप उसको थर्टी फाइव से मल्टीप्लाई करोगे तो वन सेवेंटी फाइव मिलेगा, ओके। तो सेम आपको न्यूमरेटर में भी करना है, आप न्यूमरेटर में भी सेम डिजिट का मल्टीप्लाई करोगे, ओके। अब देखिए आपको जो आंसर मिला है seventy by one seventy five, twenty one by one seventy five, thirty by one seventy five and thirty five by one seventy five, okay. अब इसको आपको असेंडिंग ऑर्डर में लिखना है, तो असेंडिंग ऑर्डर में कैसे लिखा जाता है, सबसे स्मॉल को पहले लिखते हैं फिर बढ़ाते जाते हैं, है ना। तो सबसे पहले स्मॉल जो है क्या है, उसमें हम हमारे पास स्मॉल में क्या है, ट्वेंटी वन।
ओके, उसके बाद क्या है थर्टी, उसके बाद थर्टी फाइव, उसके बाद सेवेंटी। हमने इसको ऐसे ऊपर को देख के क्यों लिखा, क्योंकि हमको डेनोमिनेटर जो है वो क्या मिल गया है, सेम मिल गया है। ओके, तो हमने इसको लिख लिया। अब इसको देखिए कि ये हमको किसकी जगह पे मिले, ट्वेंटी वन जो है किसकी जगह पे मिले, three by twenty five. Thirty आपको six by thirty five, thirty five one by five की जगह में मिला है एंड सेवेंटी जो है आपको टू बाई फाइव की जगह मिला है। ओके, तो आपने इसको क्या किया, उसी हिसाब से आपने लिख दिया, छोटा से बड़ा फिर बड़ा फिर बड़ा। ओके, डिसेंडिंग ऑर्डर सेकेंड है आपका डिसेंडिंग ऑर्डर, जस्ट अपोजिट आपको इसको कर देना है। सबसे छोटा आपको पहले लिखना है, सॉरी सबसे बड़ा आपको पहले लिखना है, फिर छोटा फिर छोटा फिर छोटा। ओके, तो ये क्या हो जाएगा, जस्ट अल्टरनेट हो जाएगा, seventy thirty five thirty and twenty one. Okay, ये भी आपका अल्टरनेट हो जाएगा, जस्ट अपोजिट हो जाएगा ये भी कि two by five, one by five, six by thirty five and three by twenty five. Okay, तो इस तरीके से आपको असेंडिंग और डिसेंडिंग ऑर्डर जो है रेडी कर लेना है। इसमें आपका क्वेश्चन बी है, उसको आपको इसी तरीके से सेम टू सेम आपको सॉल्व करना है। ओके, आई होप आपको ये समझ में आ गया होगा। आप जल्दी से अपनी कॉपी कंप्लीट कीजिए और जो बुक में फिल करने का है उसको आप बुक में ही फिल करिएगा, जिसको मैंने आपको बोला है कॉपी में फिल करके आप मेरे को व्हाट्सअप करिएगा, उसको आप कॉपी में बनाइएगा। ओके, अभी के लिए थैंक यू।